तो गाइस फाइनली आज अक्षय कुमार की जो मूवी cuttputlli वो हॉटस्टार पर रिलीज हो चुकी है भाई। तो मैंने ये मूवी देख लिया और हो सकता है कि आप लोगों ने अभी ये मूवी नहीं देखी होगी, तो इस वीडियो को देख कर जाना, उसमें मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि एक्चुअली में ये मूवी आपको देखनी चाहिए कि नहीं, और ओरिजिनल का जो मूवी है रत्सासन उससे कितना ये कंपेरिजन है, मतलब कितना ज्यादा डिफरेंट है, या क्या अलग स्टोरी है या क्लाइमेक्स या वगैरह सेम है, तो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। फटाफट से मैं आपको स्टोरी लाइन के बारे में बताना चाहता हूँ कि एक्चुअली में ये मूवी किस स्टोरी पे बेस्ड है या इसका स्टोरी क्या है। तो स्टोरी है कि अक्षय कुमार जो रहते हैं उनको मतलब सपना जो रहता है ना एक डायरेक्टर बनने का, और उनको एक थ्रिलिंग और सस्पेंस वाली मूवी बनाने का रहता है। तो बहुत ज्यादा मतलब सात साल तक बहुत ही ज्यादा रिसर्च वगैरह करते रहते हैं मूवी बनाने के लिए, और उनका एक दोस्त भी रहता है साथ में, और वो बहुत सारे मतलब प्रोड्यूसर के पास जाते हैं, अपनी स्टोरी सुनाते हैं, मतलब पंजाबी टाइप, मतलब पंजाबी लैंग्वेज में ये मूवी को रिलीज करना चाहते हैं। तो बहुत सारे पंजाबी प्रोड्यूसर के पास जाते हैं, लेकिन किसी को इनकी स्टोरी पसंद ही नहीं आती। एक्चुअली में ये जो क्राइम थ्रिलर पे बनाना चाहते हैं किसी को मूवी ये समझ में नहीं आती, इसीलिए इनका मूवी बनाने का सपना तो खत्म ही हो जाता है। उसके बाद से ये अपने बहन और जीजा के पास जाते हैं, वहां पर इनकी एक ये भगनी भी रहती है साथ में, मतलब वो लोग अलग से रहते हैं। तो उनकी बहन काफी ज्यादा परेशान रहती है, कहती है कि तुम ये सब मूवी बनाने का सपना छोड़ दो, पुलिस वगैरह ज्वाइन कर लो, क्योंकि इनके जो जीजा रहते हैं वो ऑलरेडी एक पुलिस में रहते हैं हिमाचल के। तो ये हिमाचल में बहुत ये कर कुर के फिर फाइनली ये पुलिस में अक्षय कुमार ज्वाइनिंग ले लेता है। फर्स्ट दिन ये जाते तो वहां पर एक केस आता है, दिखाया जाता है एक मिसिंग लड़की का केस आता है। तो वहां पर किलर क्या करता है पता है, एक गिफ्ट बॉक्स छोड़ जाता है, और गिफ्ट बॉक्स के अंदर एक डॉल का जो ना फेस रहता है जिसमें बहुत सारे मार्क्स रहते हैं। तो अक्षय कुमार उसको देखते हैं, उसके बाद से देखने के बाद से उनको याद आता है कि एक्चुअली में जो ये मूवी की स्क्रिप्ट लिख रहे थे उसमें भी इसी टाइप का किलर था, मतलब तो वो याद करने लगते कि इसी टाइप का मतलब रियल किलर है, मतलब जो भी सीरियल किलर होता है अपनी एक निशानी छोड़ के जाते हैं। तो ये बहुत सारे मतलब अपने हेड ऑफिसर जो रहते हैं, मतलब एक लेडी ऑफिसर रहती है, तो उनको बताने की कोशिश करते हैं, लेकिन कोई इनकी बात को सुनने नहीं मांगता है, सभी इग्नोर कर देता है क्योंकि ये छोटे मोटे पोस्ट पे रहते हैं। तो फाइनली जब एक मर्डर हो जाता है, उसके बाद से दूसरा मर्डर हो जाता है, तो उसके बाद से धीरे धीरे क्या होता है पता है कि पुलिस वाले इनकी बातों पर भरोसा करना स्टार्ट कर देते हैं। अब उसके बाद से जब यहाँ पर जैसे ही थर्ड मर्डर होता है ना, उसके बाद से अक्षय कुमार को यहाँ पर एक क्लू मिलता है छोटा सा। उसके बाद से उस क्लू के साथ में वो जाते हैं जिस जिस स्कूल में उनके भगनी पड़ती है उसी स्कूल के टीचर को वो पकड़ के लेकर आते हैं, और कुछ एविडेंस वगैरह उसके घर से मिलते हैं, जैसे वो गिफ्ट बॉक्स हो गया, वो डॉल का फेस हो गया, तो उस हिसाब से उनको लेकर आते हैं और बहुत मारते हैं और वो हॉस्पिटलाइज हो जाता है। और फाइनली उसके बाद से वो भागने की कोशिश करता है, जिसके वजह से वो मतलब इनकाउंटर में मारा जाता है। और वैसे ही सेम डेट में पता चलता है जो अक्षय कुमार की खुद की भगनी थी वो किडनैप हो जाती है भाई साहब। उसके बाद से काफी ज्यादा ट्विस्ट आता है। अब आपको यहाँ से देखने को मिल, देखो मैं सबसे पहले बता दूं, अगर आपने ओरिजिनल मूवी रत्सासन देखी है तो मतलब आपको बताने की जरूरत नहीं कि एक्चुअली में क्लाइमेक्स क्या है, आपको खुद ही पता होगा। नहीं देखी है Ratsasan मूवी अभी तक तो ये मूवी आपके लिए डेफिनेटली मैं बोल रहा हूँ अच्छी होने वाली है। आपको ये स्टोरी अच्छी लगेगी और अक्षय कुमार की एक्टिंग भी काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छी लगेगी। और देखो मैं बता दूं, अक्षय कुमार इसमें काफ़ी ज़्यादा जवान लग रहे हैं भाई साहब, मतलब काफ़ी ज़्यादा हैंडसम लग रहा है पुलिस के ड्रेस में भाई साहब। एक जगह उनकी एंट्री है, बाइक में बैठ के स्कूल में एंट्री करते भाई, वो एंट्री काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त लगी मेरे को। तो तुम लोग मूवी में देखना, काफ़ी ज़्यादा अच्छी ड्रेस थी। उसके बाद रकुल प्रीत की भी एक्टिंग काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। मतलब देखो इस मूवी में जिस जिसने भी एक्टिंग की ना, काफ़ी ज़्यादा हद तक अच्छी एक्टिंग की है। देखो भाई ये मूवी तो remake है, आपको पता है, तो इस मूवी में क्या क्या चेंजेस नहीं होना चाहिए था मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। देखो cuttputlli जो मूवी है इसमें ना जबरदस्ती का कॉमेडी सीन घुसा गया। मेरे हिसाब से इस टाइप की जो थ्रिलिंग और सस्पेंस मूवी होती है ना, इसमें कॉमेडी ना ही रहे तो अच्छा। और भाई साहब बॉलीवुड वालों का तो एक चीज़ से पीछा ही नहीं छूटता यार, पता है क्या, गाना जैसे हीरोइन की एंट्री होती है तो उनको तो एक गाना देना जरूरी, लेकिन ओरिजिनल में ऐसा कुछ नहीं। ओरिजिनल में एकदम जो स्क्रीन प्ले चलता है ना, एकदम सीरियसनेस चलता है और आपको डर का एहसास दिलाएगा, मतलब हर टाइम आपको लगेगा आप क्या होने वाला। लेकिन इस मूवी में स्टोरी तो सेम निकाला, लेकिन आपको उस टाइप का फील नहीं आएगा जिस टाइप का आपको ओरिजिनल को देखकर फील आएगा। इस मूवी का स्क्रीन प्ले भी काफी ज्यादा स्लो। और जो एक बात मेरे को बहुत ज्यादा खराब लगी ना, पता है कि ओरिजिनल मूवी में जो विलन था वो विलन खुद से अपने आप को, मतलब उसके पास डायलॉग ही नहीं था, पुलिस वाले ने खुद ही पता लगा लिया कि एक्चुअली में उसकी स्टोरी क्या है। लेकिन इस ओरिजिनल मूवी में पता है क्या, जो विलन है ना वो खुद ही अपना इंट्रोड्यूस कर रहा है कि एक्चुअली में वो विलन बना कैसे, वो है कौन। तो ये जहाँ मेरे हिसाब से अच्छा नहीं था, क्योंकि ओरिजिनल मूवी जब आप देखोगे ना तो सस्पेंस, मतलब क्लाइमेक्स के पास जैसे जैसे पहुंचोगे ना आपका हार्ट बीट बढ़ता रहेगा कि एक्चुअली में है बंदा कौन। लेकिन इस मूवी में उस टाइप का लगा नहीं कि लास्ट टाइम उतना ज्यादा आपको एंगेज करे, उतना ज्यादा आपको शौक करे। मेरे हिसाब से तो उस टाइप का लगा नहीं इस मूवी में। तो भाई बात यही है कि ओरिजिनल जो मूवी होती है ओरिजिनल होती है, और बॉलीवुड से अगर ओरिजिनल मूवी की कॉपी भी अगर नहीं बन पा रही है तो इससे बुरा मतलब क्या ही बोल सकते हैं। आप लोगों में से जिसने भी Ratsasan देखा होगा तो देखा होगा तो उसके बाद से ये मूवी में जब भी आप देखने बैठोगे तो आपके दिमाग में बस एनी टाइम कंपेरिजन चलेगा कि कौन सा सीन कहाँ से मैच कर रहा है। लेकिन जिन भाई साहब ने भी इस मूवी मतलब Ratsasan को नहीं देखा ना, वो फर्स्ट टाइम फ्रेश अगर इस मूवी को देखेंगे ना तो काफी ज्यादा मेरे हिसाब से अच्छा लगेगा आपको ये मूवी देखकर। और मेरे हिसाब से जैसे ये cuttputlli मूवी चालू होती है ना तो ओरिजिनल से एक सीन इन्होंने स्टार्टिंग का काट लिया, पता नहीं क्यों काटा है। ओरिजिनल में जब स्टार्ट होगा ना तो आप देखोगे ना एक बंदा मतलब किलर रहता है क्या पता नहीं, किसी बंदे को उल्टा लटका करना हथौड़ी से उसको मारने की कोशिश करता है। वैसे ही फाइनली डायरेक्टर साहब बोलते हैं कर, तो मतलब शूटिंग चल रहा था, उसके बाद से बगल में एक घड़ी का अलार्म बजता है, जैसे उसको बंद करते हैं ना भाई तो अपने हीरो जाग जाते हैं। मतलब वो सपने में उनका तो मूवी बनाने का पैशन रहता है, सोच रहता है फ्यूचर, तो उसी हिसाब से वो जाग जाते हैं। तो ये काफी ज्यादा मतलब ओरिजिनल जो मूवी है ना स्टार्टिंग से आपको पकड़े रखेगी, लेकिन इस मूवी में मेरे को ना थोड़ा सा स्क्रीन पे बहुत ज़्यादा स्लो लगा। स्टार्टिंग में आपको थोड़ा बोर भी फील करा सकता है मेरे हिसाब से, जैसे हीरोइन वगैरह की एंट्री होगी, लेकिन ओरिजिनल में आपको एक जगह भी आपको बोर नहीं फील कराएगा और आपको कहीं पर भी मतलब ये नहीं लगेगा कि अब यार मतलब बेकार सीन चल रहा है, स्लो स्क्रीन पे चला है, ऐसा कुछ नहीं दिखाएगा। हर जगह आपको ओरिजिनल में बांधे रखेगी। तो देखो भाई साहब ओवरऑल बोले तो ओरिजिनल ओरिजिनल होता है भाई साहब, अगर ओरिजिनल जिसने नहीं देखा तो ये मूवी देख सकते हो। बाकी इस मूवी की स्टोरी तो सेम है लेकिन अच्छी है, थोड़ी बहुत चेंजेस है, मतलब समझ लो ओरिजिनल से 80% तो उठाया गया, 20% थोड़ा बहुत कट करके इधर उधर कॉमेडी गाना वगैरह ढुकाया गया, थोड़े बहुत डायलॉग्स वगैरह चेंज किए, बाकी डिक्टो डिक्टो कॉपी चेंज किया गया सब कुछ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर।